Refrigerator अंदर से इतना ठंडा होता है कि बर्फ़ जमा देता है, लेकिन बाहर के कंपोनेंट इतने गर्म होते हैं कि उन पे हम खाना पका सकते हैं। Refrigerator में सबसे इंपॉर्टेंट कंप्रेसर होता है। जब कंप्रेसर गैस को कंप्रेस करता है तो उसका टेम्परेचर 90 डिग्री सेंटीग्रेड तक इंक्रीज हो जाता है। तो इस टेम्परेचर को थोड़ा डाउन करने के लिए कंडेंसिंग कोयल के पास में भेजा जाता है। गैस इस कोयल में घूमते घूमते थोड़ी ठंडी हो जाती है 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक। उसके बाद में गैस कैपिलरी ट्यूब में जाती है और कैपिलरी ट्यूब से जब गैस बाहर निकलती है तो इसका टेम्परेचर माइनस सिक्सटीन डिग्री सेंटीग्रेड तक हो जाता है। और यहाँ से गैस जाती है इवेपोरेटर कोयल के पास में, जो फ्रीजर में सबसे ऊपर की तरफ लगी रहती है, और इस कोयल से गैस वापस कंडेंसर के पास में चली जाती है। अब यहाँ पर एक बात है जो नोटिस करने वाली है, यदि आपके refrigerator की गैस बार बार खत्म हो रही है तो कहीं ना कहीं यह जो इतनी बड़ी ट्यूब है इसमें कोई लीकेज है, क्योंकि refrigerator का जो सिस्टम होता है वह क्लोज लूप में काम करता है, तो इसकी गैस लाइफ टाइम तक चल सकती है। full video का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।